Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर कंप्लीट न्यूज़पेपर को हम कवर करते हैं और पर्टिकुलर न्यूज़ को बताते हैं कैसे UPSC प्रीलिम्स और मेंस में ये पूछी जाएगी। Monday to Friday answer writing की जाती है पर्टिकुलर प्रीवियस ईयर के बेसिस पर और एडिटोरियल के बेसिस पर। सबसे पहला सेक्शन हमारा रहता है पूरे न्यूज़पेपर की हर एक हाईलाइटेड न्यूज़ को जो भी आई है, जो आज हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। टाटा ने एयर इंडिया को अब पूरा 100 परसेंट ओनरशिप जो टाटास की हो गई है एयर इंडिया में, इसकी पूरी हिस्ट्री बताऊंगा। जब जेआरडी टाटा ने आ, सबसे पहली एयरलाइन बनाई थी प्राइवेट 1932 से, और अभी 2021 में अब टाटा को फिर से उनकी ही बनाई गई एयरलाइन से मिल चुकी है। ठीक है, बीच में नेशनलाइजेशन भी हुआ था। ओके, इंडिया और चाइना के बारे में जानेंगे। यहाँ पर तवांग अरुणाचल प्रदेश जो है, जो स्टेट है वहाँ पर फेस ऑफ अभी चल रहा है, बट अभी हमें जानना है ज्योग्राफी के बेसिस पे कि अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन से पासेज हैं, वो UPSC प्रीलिम्स के बेसिस पर डिस्कस करेंगे। सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करती है, सुओमोटो एक्शन लेती है, ठीक है, और उसके बारे में जानेंगे सुप्रीम कोर्ट का अभी क्या स्टेटमेंट रहा है। नाउ कितने बच्चों को सफ़र करना पड़ रहा है, वहाँ पर अच्छी रोड नहीं है, अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं है, इसको UPSC मेंस के जनरल स्टडीज़ पेपर टू के बेसिस पर डिस्कस करेंगे। इथेनॉल ट्वेंटी या ई ट्वेंटी प्रोग्राम क्या है और नितिन गडकरी जी बार बार इसको क्यों प्रमोट करते हैं, और अभी की नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी 2018 क्या रही है। प्रिवेंटिव डिटेंशन को डिस्कस करेंगे, ये क्या है। उसके बाद कुछ एडिटोरियल्स हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं। केमिस्ट्री में जो नोबेल प्राइज़ मिला था, आज हम केमिस्ट्री के कुछ फैक्ट भी जानेंगे इसमें। फेडरल डेमोक्रेसी क्या होती है, पब्लिक हेल्थ की डेफिनेशन क्या होती है, पब्लिक हेल्थ को हमें इंडियन मेडिकल एजुकेशन में इंक्लूड करना चाहिए, ये सही है, बट मेजर क्वेश्चन ये आता है कि पब्लिक हेल्थ क्या है। अगर आपसे बोलेंगे डिफाइन पब्लिक हेल्थ तो क्या आप एक्सप्लेन कर पाएंगे? तो मैं वही फोकस करता हूँ कि जो UPSC क्वेश्चन बनाती है, जो मेजर क्वेश्चन है उसके बारे में। इंडिया और जापान के रिलेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। स्टबल बर्निंग फिर से आई हुई है। इंडिया और एशियन के बीच में free trade agreement, Nobel peace prize मिला है किन जर्नलिस्ट को, इसको डिस्कस करेंगे, राइट। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के साथ साथ इंडिया और एशियन का रिलेशन क्या है। But without moving further, Telegram application download करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है pr publication. देखिए, जैसे UPSC मैं हमेशा कहते आया हूँ, अगर ias आईपीएस की रैंक लानी है तो आपको मेंस में जो है फोकस करना पड़ेगा। प्रीलिम्स तो क्वालिफाइंग नेचर का होता है, तो मेंस में हम आपको फ्री में कैसे हेल्प करते हैं, आपको pr publication अभी एप्लीकेशन भी आने वाली है ग्यारह अक्टूबर के बाद से, वो आपको लाइव देखने को मिलेगी। वहाँ पर लाइव क्लासेस चलेंगी, हम पर्टिकुलर कोर्स चलाएंगे और आपका एक रेस्पेक्टिव मैनर में आपका UPSC 2022-2023 कंप्लीट करवाएंगे। उसके साथ साथ अब जो आंसर राइटिंग है वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगी एक पर्टिकुलर टॉपिक वाइज के अंदर, जहाँ भी पर्टिकुलर टॉपिक होगा उसके अंदर एक आंसर राइटिंग हम सबमिट कर देंगे, तो एप्लीकेशन में आप डायरेक्टली देख सकते हैं। Now pr publication की yearly plan की अगर मैं बात करूं, date wise current notes, daily answer writing, six to twelfth notes, phone guidance आपको मिलती है। तीनों ही प्लान एक साथ लेना चाहते हैं तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का ले सकते हैं, जिसमें एनसीईआरटी की टेस्ट सीरीज, UPSC CSAT का वीडियो कोर्स और yearly plan रहता है। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। नाउ स्टार्ट करते हैं आज की न्यूज़ एनालिसिस। सबसे पहली न्यूज़ है, टाटा को फिर से मिल चुका है एयर इंडिया की ओनरशिप। मैं आपको कुछ हिस्ट्री बताता हूं कि कहां से शुरू हुआ था, हालांकि ये आपकी UPSC में नहीं पूछा जाएगा, बट एक्चुअल में 1932 में जब जेआरडी टाटा, उन्होंने पायलट प्रोजेक्ट शुरू करा था टाटा एयरलाइंस का और शुरू किया था कराची से बॉम्बे तक फ्लाइट। 1946 में टाटा एयरलाइंस पब्लिक कंपनी बन चुकी थी, उसको एयर इंडिया नाम दे दिया गया था। 1948 में सरकार ने एक्वायर कर लिए उनपचास प्रतिशत एयर इंडिया के स्टेक्स। उन्नीस सौ तिरपन में तो नेशनलाइज कर दिया, यानी कि ओनरशिप अब भारत सरकार की होगी। वैसे ही 2007 में एयर इंडिया मर्ज हो गई इंडियन एयरलाइंस से और डोमेस्टिक रूट में जो हमारे डोमेस्टिक रूट होते हैं भारत के अंदर वहाँ भी ऑपरेट करने लगी। 2012 हुआ, फिर 2018 हुआ सरकार का नेशनलाइजेशन के बाद, जब अभी डेप्ट में पड़ गई थी एयर इंडिया। नाउ अब बिडिंग शुरू की भारत सरकार ने कि इसको खरीदेगा कौन। नाउ अड़सठ साल के बाद Air India is all set to return the Tata fold. Tata Sons subsidiary Telus private लिमर जो लिमिटेड है उसको मिल चुके हैं टाटा के 100% share. The Tata will own a 100% stake in Air India. Now 141 aircraft तो मिलेंगे, उसके साथ साथ 173 डेस्टिनेशन में टाटा जा सकता है, जिसमें 55 तो इंटरनेशनल भी हैं, ठीक है, उस रूट में टाटा उड़ सकता है, राइट। और उसके साथ साथ ब्रांडिंग भी मिलेगी एयर इंडिया की, इंडियन एयरलाइंस और महाराजा की, राइट। तो अब देखते हैं टाटा इसको किस तरह से फिर से उठा के लाता है। और मैं कहूँगा यार उड़े देश का आम नागरिक में इसका एक मेजर अभी शेयर हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से Tata and sons Tata company पहले से ही जो नए नए एडवांसमेंट लेते आई हुई है, चाहे किसी भी सेक्टर में हो, ठीक है। अब मैं भी उड़े देश का आम नागरिक में बहुत सारे जो डोमेस्टिक डेस्टिनेशन है उसको एयर इंडिया कवर करे। नाउ सेकंड न्यूज़ है, इंडिया और China patrol face off in Tawang. बहुत सारे चाइनीज सोल्जर को of a large patrol were detained for a few hours by Indian army. Chinese soldier क्या कर रहे थे, पेट्रोलिंग कर रहे थे, वो भी अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर में।
तो हमारे इंडियन आर्मी ने उनको डिटेन कर लिया। After a minor face off near the Yangtse in the Tawang sector Arunachal Pradesh last week, ऐसा देखने को मिला कि हमारे इंडियन आर्मी ऑफिसर ने बहुत सारे चाइनीज जो पेट्रोलिंग कर रहे होंगे, बहुत हीरो बन रहे होंगे कि हाँ हमारे अंडर आते हैं, तो इंडियन आर्मी ने उनको कैप्चर कर लिया, बाद में रिलीज भी हुए, फेस ऑफ चला। और ऐसे ही फेस ऑफ हर जगह चलते रहते हैं जहाँ पर भी इंडिया और चाइना के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है। बट मेजर हमारा काम क्या है UPSC के लिए कि यार अरुणाचल प्रदेश बहुत ज़्यादा हॉटस्पॉट बना रहता है फेस ऑफ के लिए, अपना लद्दाख वाला रीजन फेस ऑफ के लिए बहुत ज़्यादा जो है न्यूज़ पे रहता है। बट मेजर चीज़ आज की आई है अरुणाचल प्रदेश की। तो अरुणाचल प्रदेश के जितने भी पासेज हैं हम वो जल्दी UPSC प्रीलिम्स के बेसिस पर पढ़ लेते हैं। 2022-2023 के छोटे-छोटे ये नोट्स की तरह हो जाएंगे। तो मेजर पासेस क्या हैं अरुणाचल प्रदेश के, ज्योग्राफी फैक्ट है। सबसे पहला है बॉमडिला पास, अरुणाचल प्रदेश और भूटान के साथ शेयरिंग में है। फिर है दिहांग पास, ये भी अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के साथ। और ये आपसे पूछा जाता है, देखिए बॉमडिला पास अरुणाचल प्रदेश में तो है, ठीक है, बट बॉर्डर किसके साथ है? भूटान के साथ। दिहांग पास अरुणाचल प्रदेश म्यांमार, योंगग्याप पास अरुणाचल प्रदेश तिब्बत, खुमजोआंग पास अरुणाचल प्रदेश with Myanmar, Hopungkan pass Arunachal Pradesh with Myanmar और चनकन पास अरुणाचल प्रदेश विथ म्यांमार। तो यहाँ पर से ज्योग्राफी के फैक्ट जो कि UPSC प्रीलिम्स के हैं मैं कवर करवा चुका हूँ इस पर्टिकुलर न्यूज़ से। आया था फेस ऑफ पर हमने कर लिया ज्योग्राफी का। नाउ हाल ही में लखीमपुर में क्या हुआ था, किसान प्रोटेस्ट से घर को जा रहे थे और उस पर बहुत सारे एक मिनिस्टर का काफिला गया, अजय मिश्रा का, और union home minister of state रहे हैं और अभी हैं भी। तो बहुत सारे किसानों के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी गई, बहुत सारे लोगों पर बुलेट फायर भी की, ऑटोप्सी रिपोर्ट की डिमांड कर रहे हैं। कोई बोलता है कि गोलियां ही नहीं चलाई गई और अभी बोलते हैं कि ऑटोप्सी रिपोर्ट आनी चाहिए। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि 24, कल की न्यूज़ में बता रहा हूँ, 24 घंटे के अंदर मुझे रिपोर्ट चाहिए। अब रिपोर्ट जब सबमिट की गई तो chief justice of India N V Ramana ji ने बोला your seriousness is the only in words, कि आपकी सीरियसनेस सिर्फ आपके वर्ड्स में देखने को मिल रही है कि आप बोल रहे हैं बट आप एक्शन ले ही नहीं रहे हैं। तो इस तरह से आप समझ रहे हैं ये क्या कर रही है सुप्रीम कोर्ट, एक तरह से सरकार पे प्रेशर डाल रही है कि आपको ट्रांसपेरेंट, आपको अकाउंटेबल रहना पड़ेगा, जो भी सरकार के इंस्टीट्यूशन है उनको अकाउंटेबल बनाने की बात कर रही है सुप्रीम कोर्ट। तो हम कह सकते हैं कि अगर सरकार किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को अच्छे से नहीं देखे, अच्छे से उस पर इन्वेस्टिगेशन ना करे, तो एक क्या फाइनल अथॉरिटी है, एक तो होता है कि हम प्रोटेस्ट कर सकते हैं कि हमको डिमांड चाहिए, हम यानी कि जनरल पब्लिक क्या कर सकती है, प्रोटेस्ट कर सकती है कि हमें एक क्या किए, हमने प्रोटेस्ट किया, सरकार ने हमारी डिमांड मानने वाली ना बातने वाली वो अलग बात है कि हम एक तो हो सकता है कि सरकार पर प्रेशर कैसे बना सकते हैं। प्रेशर ग्रुप जो होते हैं आप सबको पता है, जैसे एनजीओ है, बहुत सारी एनजीओ करती है, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है, तो हम भी ये बना सकते हैं ग्रुप और पर्टिकुलर सरकार पर प्रोटेस्ट कर सकते हैं कि हमें डिमांड चाहिए, जैसे किसान अभी प्रोटेस्ट करे हुए हैं। दूसरा जो सरकार का ही अंग है, हमारे डेमोक्रेसी का अंग है, वो है हमारी जुडिशियरी, यानी कि सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन कर सकती है। ये दूसरा सबसे बड़ा मैं कहूँगा ऑल्टरनेट सॉल्यूशन है, जिसमें कि अगर सबसे ऑल्टरनेट भी नहीं मेजर सॉल्यूशन मैं कहूँगा कि अगर आपसे कोई पूछे कि सरकार अपना काम नहीं कर रही है, सरकार अकाउंटेबल नहीं है, ट्रांसपेरेंट नहीं है, तो क्या करना चाहिए, तो आप कह सकते हो कि सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना चाहिए, एक पैनल बनाना चाहिए, कमेटी बनानी चाहिए, वो रिकमेंडेशन देगी और उसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए ताकि सरकार की अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी टुवर्ड्स द सिटीजन हो पाए। ओके, तो यहाँ पर से हमारा UPSC मेंस यहाँ से क्लियर हो जाता है इसका। ओके, कि अगर सरकार अकाउंटेबल नहीं है तो क्या करना चाहिए। ओके, नाउ नेक्स्ट एक डेटा दिया गया है, ये डेटा जो सर्वे लिया गया वो है, उसका डॉक्यूमेंट का नाम है national study on safe commute to school. क्या ये UPSC प्रीलिम्स में आएगा? नहीं। ये किया गया save life foundation plus Mercedes Benz ने, और इन दोनों ने मिलके क्या किया, एक रिपोर्ट निकाली। अब इसमें ये देखने को मिला कि नियरली 500 मिलियन जो बच्चे हैं अकॉर्डिंग टू 2011, children below 18 years of age face a high degree of risk. जब वो स्कूल जाते हैं, स्कूल से घर आते हैं। पेंडेमिक ने इसको और ज़्यादा डेंजर बना दिया गया। जैसे 30% of children reported witnessing crash during their commute to school. जब वो जाते हैं डेथ हो जाती है रोड के बेसिस पर, रोड एक्सीडेंट हमने देखा है। Overall 47% of respondent using school transport का यूज़ करते हैं, और स्कूल ट्रांसपोर्ट जो स्कूल की बसेज होती हैं उसमें सीट बेल्ट ही नहीं है, 47% ऐसा देखने को मिला है। 23% of the parents and 26% of children using privately arranged vehicle claim that the child complained about rash driving. जो बच्चे मतलब जिनके पेरेंट्स स्कूल उनको छोड़ने आते हैं वो रैश ड्राइविंग करते हैं, उनका मतलब ये नहीं है कि चिल्ड्रन की सेफ्टी, वो चाहते हैं कि स्कूल, उनका मतलब एक ये बन रखा है कि फॉर्मेलिटी कि बच्चों को स्कूल छोड़ना है बस, वहाँ जाके पढ़ेंगे, बट उससे पहले रैश ड्राइविंग करते हैं। तो कहने का मतलब हमें इन सेफ्टी फीचर में भी ध्यान देना चाहिए। ये इंटरव्यू बेस्ड आएगा और एथिक्स बेस्ड आएगा कि सीट बेल्ट नहीं है, प्राइवेट वाले रैश ड्राइविंग करते हैं, फुटपाथ नहीं है बहुत जगह, जो पैदल जाते हैं जो बच्चे उनके लिए फुटपाथ ही नहीं है। तो safety gap during the commuting to school risky path अभी बना हुआ है, किसके लिए? किड्स के लिए, चिल्ड्रंस के लिए, ठीक है। तो ये एक इंटरव्यू की बात है और एथिक्स में ये लिख सकते हो आप, ठीक है।
तो सेफ्टी पॉलिसी है क्या कोई अभी? Yes, as of date over 25 states and union territory have announce the reopening of school और इसके साथ साथ अभी सेफ्टी पॉलिसी भी अनाउंस करनी चाहिए सभी राज्यों को। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ हम डिस्कस करते हैं, special push for ethanol as a fuel says Gadkari. देखिए, नितिन गडकरी अपने आप में ही विजनरी आदमी हैं, मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्ट के मिनिस्टर रहे हैं और अभी हैं भी, और उनका कहना है कि with the hundred percent use of twenty percent blend of bio ethanol we will be able to save thirty thousand crore रुपए इंपोर्ट ऑफ फॉसिल फ्यूल। अगर हम सपोज डीजल या पेट्रोल में 20% इथेनॉल मिला दें तो हम कहीं ना कहीं तीस हज़ार करोड़ रुपए बचाएंगे। सबसे बड़ी बात है कि पैसा हम 80% यार अपना जो ऑयल है वो दूसरे देशों से लेते हैं और अपना डॉलर खर्च करते हैं। तो अगर हम बायोफ्यूल, ग्रीन फ्यूल का यूज़ करें तो हम अपना इंपोर्ट का जितना पैसा खर्च होता है जो हमें दूसरे देशों को देना पड़ता है वो बच जाएगा और उससे हमारी पॉवर्टी, हमारा हंगर ख़त्म हो सकता है, क्योंकि वही पैसे हम हेल्थ और एजुकेशन में लगा सकते हैं। सरकार का कोई प्रोग्राम है क्या ऐसा? यस, इथेनॉल 20 प्रोग्राम। तो इसको डिस्कस कर लेते हैं, ये प्रोग्राम है क्या और इस प्रोग्राम के अंतर्गत 2025 तक हमें जो पेट्रोल में 20% एथेनॉल भी मिलाएंगे, राइट। अब इससे हमारे दो फायदे होंगे। अगर पेट्रोल में हमारा इथेनॉल मिला, ठीक है, इथेनॉल मिला तो 80% पेट्रोल है, 20% इथेनॉल है, मतलब फ्यूल तो सिमिलर हुआ ना, 100% फ्यूल हमें मिल गया, यानी कि 20% जो इथेनॉल पेट्रोल हम एक्स्ट्रा डालते थे पहले, ठीक है, अब वो कम इंपोर्ट करेंगे। और दूसरा, इससे पॉल्यूशन भी सही होगा, जो पॉल्यूटेंट हैं वो एमिट नहीं होते। तो इसके बेसिस पर हम डायरेक्टली कह सकते हैं कि हमारा इंपोर्ट का खर्चा तो बचेगा ही बचेगा, प्लस ये इन्वायरमेंटल फ्रेंडली भी है। E twenty programme UPSC prelims और मेंस के बेसिस पर थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। हाल ही में भारत सरकार ने इनवाइट किया है पब्लिक कमेंट ताकि हमें ई ट्वेंटी फ्यूल को इंट्रोड्यूस करना चाहिए as a green fuel. Composition क्या रहेगी? 20% इथेनॉल विद गैसोलीन इसमें मिलाया जाएगा। अभी करंटली 10% की बात की जा रही है पर, जो परमिशन लेवल है, क्योंकि उसके बेसिस पे यार जो मैन्युफैक्चरर होते हैं ना उनको भी अपने इंजन बदलने पड़ते हैं। ऐसा नहीं कि मैं इथेनॉल डाल दूं, ऐसा तो मैं घर में पानी से भी अपनी बाइक चला सकता हूँ, है ना। तो पेट्रोल मिला दो प्लस उसी पेट्रोल में हल्का पानी डाल दो तो मिक्स होके थोड़ा सा गाड़ी तेज़ चली गई, बट इंजन जो है वो भुस हो जाएगा गाड़ी का। अब इंजन भुस हो जाएगा, इसका मतलब है कि जब ये पॉलिसी फ्रेम की जाती है कि मैन्युफैक्चर पॉलिसी फ्रेम की जाती है तो मैन्युफैक्चरर जो होते हैं उनको बता दिया जाता है कि आप अपना इंजन इस तरह से डिज़ाइन कीजिए। बट अभी के बेसिस पे हमारे आप 5.6% ही ब्लेंडिंग अभी हम भारत पहुंच पाया है। 2025 तक हमारा टारगेट है कि 20% इथेनॉल हम मिला पाएँ पेट्रोल में, राइट। फ़ायदा क्या होगा? कहीं ना कहीं ये रिड्यूस करेगा एमिशन CO2 का, हाइड्रोकार्बन्स का, हमारा जो इम्पोर्ट बिल है इतना ज़्यादा खर्चा आता है यार भारत सरकार का, का वो कम हो जाएगा। हम फॉरेन एक्सचेंज बता सकते हैं, क्योंकि यार अगर हम दूसरे देश से अगर तेल ले रहे हैं तो वो डॉलर्स में ही हमें पे करना पड़ता है। कभी-कभी मोस्ट मिनिमम ये तरीके होते हैं कि कभी-कभी इंडियन रुपी में वो एक्सेप्ट कर लेते हैं, नहीं तो हमारा जो फॉरेन जो डॉलर्स हैं उसी पे क्या होता है, पेमेंट होती है। तो एक्चुअल में इसके बेसिस पे, ये तो मैंने प्रीलिम्स के बेसिस पे बता दिया कि कुछ फैक्ट हम कितने लेवल तक पहुँचे हैं, ये आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गई। बट इसी टॉपिक में अगर मेंस में क्वेश्चन आ जाए तो वो कैसे आएगा? क्वेश्चन ये आएगा कि what is green fuel, green fuel क्या है। और याद रखो, जो भी बच्चे अभी ये वीडियो देख रहे हैं UPSC 2022-2023 के लिए, उनके लिए मैं बता दूं एक एप्लीकेशन आने वाली है pr publication की, और उसमें मैं खुद लाइव पढ़ाने वाला हूं। यहाँ तो मैं सिर्फ एक ही पर्टिकुलर टॉपिक कवर करता हूँ, वहाँ मैं पूरा सब्जेक्ट कवर करने वाला हूँ। बेहतरीन कोर्स आने वाला है। अगर आप कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने का अभी सोच रहे हैं तो थोड़ा सा डिले कीजिए। ऑनलाइन कोई आ, जो कोचिंग लेना चाह रहे हैं तो उसको डिले कीजिए, आज ही डिले कीजिए। अगर परचेज नहीं किया तो उसको रोक दीजिए, क्योंकि अभी प्रीलिम्स के बाद हम बहुत ज़्यादा मेजर बूस्टअप के साथ साथ आपको लाइव क्लासेस मैं देने वाला हूँ खुद, ठीक है। पहले हम उसके लिए मैं एक वीडियो निकालूंगा, अभी मैं वो डिस्कस नहीं करूंगा, वैसे मैं लगातार दो तीन दिन से बता रहा हूं। पर जो लोग चाहते हैं कि वो मेरे से पढ़ें तो आप व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, क्योंकि हम प्रीलिम्स और मेंस को मैं पूरी क्लैरिफाई करके चलूँगा हर एक टॉपिक को, ठीक है। मतलब उस रीच तक हर एक टॉपिक की जो डिमांड रहती है ना, जो आपको चाहे कहीं पर भी आप सब्सक्रिप्शन लें वो आपको नहीं मिलेगा, वो उस लेवल तक मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। अब ग्रीन फ्यूल क्या होता है, व्हाट इज ग्रीन फ्यूल। अब UPSC मेंस में ऐसा पूछा जाएगा ग्रीन फ्यूल क्या है। ग्रीन फ्यूल एक बायोफ्यूल है, is a type of fuel distilled from plants and animals material believed by some of more environmentally friendly than widely used fossil fuel that power most of the world. Green fuel एक तरह से बायोफ्यूल है, fuel distilled from plant and animals material. मतलब ग्रीन फ्यूल बनता कैसे है, या तो प्लांट का कुछ मटेरियल एक्सट्रैक्ट करके डाल दूं मैं, जिसे शुगर केन से, गन्ने से हमारा इथेनॉल बनता है, वैसे ही एनिमल और प्लांट का मटेरियल यूज़ करके हम ग्रीन फ्यूल बना सकते हैं। अब ये बहुत सारे टाइप भी होते हैं, जैसे बायो इथेनॉल जो अभी मैं बात कर रहा हूँ, बायो इथेनॉल मतलब when mixed with petrol it improves the combustion performance and lowers the emission of carbon monoxide and sulphur dioxide. जो अभी ई ट्वेंटी प्रोग्राम चल रहा है वो बायो इथेनॉल प्रोग्राम है एक, है ना। उसके साथ साथ बायोडीजल भी होता है। बायोडीजल में क्या होता है, सोयाबीन का तेल, पाम ऑयल का तेल, वेजिटेबल वेस्ट को मिलाया जाता है डीजल के साथ, ताकि जो है उसकी परफॉर्मेंस बढ़ा दी जाए, और इस प्रोसेस को कहते हैं trans esterification. It produces very less और no amount of harmful gases. तो बायो इथेनॉल समझ में आ गया होगा, पेट्रोल के साथ मिक्स करते हैं। बायोडीजल में डीजल के साथ सोयाबीन ऑयल मिक्स करते हैं। बायोगैस आप सबको पता है, एनिमल और ह्यूमन का जो वेस्ट रहता है ना हमारा, तो उससे बायोगैस प्रोड्यूस होती है।
बायो ब्यूटेनॉल, ब्यूटेनॉल का यूज़ करते हैं, इसमें भी फ़ायदा रहता है, फर्मेंटेशन से ये आता है। बायो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का भी जब यूज़ करते हैं तब भी हमारा जो पॉल्यूशन है वो कम रहता है। तो भारत सरकार ने कोई इनिशिएटिव भी लिए हैं क्या ऐसी चीज़ करने के लिए? यस, इथेनॉल ब्लेंडेड प्रोग्राम, प्रधानमंत्री जीवन योजना 2019 में चलाया गया, ये जीवन है। The objective of scheme is to create ecosystem for setting up commercial project and to boost research development in 2G ethanol sector. गोबर, गोबर चलाया गया भारत के द्वारा, galvanising organic bio agro resources. Dhan scheme चलाई गई, गोबर धन स्कीम चलाई गई सॉरी 2018 में, ठीक है, ये गोबर की फुल फॉर्म है, गोबर धन स्कीम है, पूरे स्कीम का नाम 2018 में ये चलाई गई थी। स्वच्छ भारत मिशन, रूको चलाई गई, रिपर्पज यूज्ड कुकिंग ऑयल, मतलब it was launch by the food safety F S A I ने की थी and aims for ecosystem that will enable the collection and conversion of used cooking oil to biodiesel. मतलब जो ऑलरेडी कुकिंग ऑयल यूज़ कर चुके हैं उसको बायोडीजल में कैसे यूज़ करेंगे। और नेशनल पॉलिसी बायोफ्यूल की 2018 की आई है। तो मैं कंप्लीट प्रीलिम्स और मेंस का यहाँ से बता चुका हूँ। Now high court quashes detention of Swapna under C O F E P O S A. हुआ क्या था 2020 के टाइम पे जुलाई 5 को, एक साल पुरानी बात है, तिरुवनंतपुरम में स्वप्ना सुरेश को पकड़ा था एन आई ए ई डी ने और कस्टम ने सेपरेट इन्वेस्टिगेशन की थी, जहां पर 15 करोड़ रुपए का सोना था, पकड़ा गया था। और किस एक्ट के अंदर पकड़ा गया? Under the foreign exchange and prevention of smuggling activities act 1974। But यहाँ पर एक टर्म है कि प्रिवेंटिव डिटेंशन, ये होता क्या है? A division bench of Kerala High Court on Friday quashed the preventive detention of Swapna Suresh. मतलब पहले ही उनको अरेस्ट कर लिया गया था और हाई कोर्ट ने बोला कि ये इलीगल है। अब प्रिवेंटिव डिटेंशन होता क्या है? यहाँ से ये तो क्रिमिनल न्यूज़ है कि यार बहुत सारे लोग पकड़े जाते हैं ऐसे, ऐसा कोई पहला मामला नहीं है कि स्वप्ना सुरेश आई है तो मैं करवा रहा हूँ ऐसा, ऐसे बहुत सारे मामले हैं जो मैं करवा सकता हूँ। बट मेजर क्वेश्चन मैं यहाँ से ये पूछना चाहूँगा और मैं एक्सप्लेन भी करूँगा पॉलिटी एंगल को यहाँ पर से कि प्रिवेंटिव डिटेंशन होता क्या है एक्चुअल में। यानी कि अगर किसी पुलिस वाले को शक हो गया कि ये आगे क्राइम कर सकता है, चोरी कर सकता है, तो पुलिस के पास अधिकार है उसको रोकने का। अब इसके अंदर कोई प्रोविज़न बने गए हैं तो वो पॉलिटी के अंदर हम कवर करते हैं। तो मैं बात करूंगा नेशनल सिक्योरिटी एक्ट 1980। तो आप कहोगे सर अभी तो किसी को पकड़ा था स्वप्ना सुरेश को, आप नेशनल सिक्योरिटी में लागे, आप तो ये रैंडम पढ़ा रहे हो, कोई बात होती है क्या यार? मैं कहूँगा ये दिक्कत मत लो। यहाँ पर क्या हुआ था अभी हाल में ही, जब यार हेल्थ वर्कर सुई लगाने जा रहे थे ना, सुई मतलब वैक्सीन लगाने जा रहे थे, तो बहुत सारे लोगों ने पथराव किया था।
इंदौर में, कि आप हमें ऐसा कि वैक्सीनेशन करने आ रहे हैं, तो हेल्थ वर्कर्स पर पत्थर बरसाए थे, तो बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया गया। तो वही जो लॉ था, the NSA is a preventive detention law. तो जो नेशनल सिक्योरिटी एक्ट है ना, जिसके तहत पर लोगों को अरेस्ट किया गया, वही एक प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ है। अब ये लॉ तभी समझोगे जब प्रिवेंटिव डिटेंशन समझ जाओगे। अब समझ में आया मैंने एनएसए क्यों पढ़ाया आपको? तो प्रिवेंटिव डिटेंशन होता क्या है? Involves the detainment of a person in order to keep him from committing future crimes and from escaping future prosecution. Preventive detention law एक तरह से आदमी की फ़ायदे के लिए ही होता है जनरली, पर सरकार इसका मिसयूज़ कभी-कभी कर देती है। ठीक है, कैसे? मतलब अगर इसमें सबसे पहले एक आर्टिकल में है, हमारे संविधान में भी प्रिवेंटिव डिटेंशन है। मतलब article 22 clause 3 clause B sub clause B, Constitution allow for preventive detention and restriction on personal liberty for reason of state security and public order. मतलब अगर पुलिस पर्सोनिल को लगता है कि ये बंदा आगे भविष्य में खतरा हो सकता है, भविष्य मतलब दो चार दिन, सपोज सस्पेक्ट हो जाते हैं ना, कभी हो जाता है, सस्पिशियन हो जाता है कि आप पे पर्टिकुलर किसी एक्स पर्सन जो पुलिस पर्सनल है उसको लगता है कि ये क्राइम कर सकता है। और वो कैसे लगता है आपको भी यार कैसे पता चलेगा? सिंपल सी बात है, चाकू पकड़ा है या गैंग में बात कर रहे हैं या फ़ोन कॉल उनका टैप किया है, तो इससे पता चल जाता है। तो article 24 clause 4 state that no law providing for preventive detention shall authorize the detention of a person for longer period than 3 months unless 3 महीने तक उसको पकड़ा जा सकता है, उसके बाद नहीं। एन एडवाइजरी बोर्ड सफिशिएंट उसको एक्सटेंड करे तब तक। तो प्रिवेंटिव डिटेंशन समझ में आ गया, किसी कोई पुलिस पर्सनल है, किसी को लग रहा है कि ये सस्पेक्ट है और ये आगे किसी का मर्डर कर सकता है, ठीक है, सेक्सुअल असॉल्ट कर सकता है, तो उसको पुलिस पकड़ सकती है अंडर आर्टिकल 22। और उसके लिए भी फ़ायदा रहता है कि अगर वो मर्डर करेगा तो सिंपल सी बात है उसको फांसी होगी, तो उससे पहले ही पुलिस उसको पकड़ेगी और उसको क्राइम करने से रोक देगी, तो उसको प्रोसिक्यूशन, उसका फर्दर प्रोसिक्यूशन ना होगा और उसको बचाया भी जा सकता है। तो फ़ायदे के लिए भी है, घाटे के लिए भी है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, सरकार के कुछ जो ऑफिशियल्स होते हैं वो करप्शन करते हैं और किसी इनोसेंट लोगों को भी अंदर डाल देते हैं। अब इसके पीछे रीज़न बताऊंगा। तो 3 महीने तक पकड़ा जा सकता है। हालांकि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 में बोला गया था कि ये एक्ट रिड्यूस करेगा प्रिवेंटिव डिटेंशन 3 महीने से लेके 2 महीने तक, जो कि अभी फोर्स में नहीं आया है। ठीक है, ओके। तो ये होता है NSA empower the central और state government to detain a person to prevent him from acting in any manner. Period of confine, the maximum period for which one may be detained is 12 month, but the term can be extended. अगर गवर्नमेंट फ्रेश एविडेंस निकाले तो उसको बढ़ाया जा सकता है।
No basic right to people detained under NSA including the right to inform of the reason for arrest. Even अगर किसी को एनएसए के अंदर अरेस्ट किया गया है तो उसको बेसिक राइट भी नहीं मिलेंगे, ठीक है। उसको अगर देखो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 22 के बेसिस पर अरेस्ट किया गया है तो बेसिक राइट मिलेंगे, बट उसे एनएसए के अंदर अरेस्ट किया गया है तो उसको बेसिक राइट नहीं मिलेंगे। ये दो चीज़ें हैं, ठीक है, इसको कंफ्यूज मत करना। एक है नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, एक कानून के बेसिस पर अरेस्ट किया जाता है, एक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के अंदर अरेस्ट किया जाता है। एनएसए में भी प्रिवेंटिव, एनएसए खुद प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी under article 22 preventive detention mention है। तो इसके अंदर तो कुछ बेसिक राइट मिल सकते हैं, पर इसके अंदर तो बेसिक राइट भी नहीं मिलते क्योंकि ये सिक्योरिटी ऑफ स्टेट से डील करता है। बट पर्सन को 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट ले जाया जाता है। बट आर्टिकल 22 के बारे में बात करूं, says an arrested person can not be denied the right to consult, वो कर सकता है, अपना लॉयर वगैरह ला सकता है, ठीक है। बट कोई एनएसए के अंदर है तो उसको लीगल प्रैक्टिशनर भी नहीं मिलता है। पर एनएसए का यार, एनएसए की बात कर रहा हूँ, प्रिवेंटिव डिटेंशन की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। एनएसए के अंदर बहुत सारे अभी कोई रिकॉर्ड नहीं रखा गया, मतलब ट्रांसपेरेंसी नहीं है ना, सिंपल सी बात। आप किसी को अरेस्ट कर रहे हो तो आपसे पूछा गया, सरकार से पूछा गया रिकॉर्ड दो किन किन लोगों को अरेस्ट किया, बिल्कुल भी नहीं। कभी कभी क्या होता है, बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी में किसी को पॉलिटिकल पार्टी को क्रिटिसाइज करता है, अगर वो पॉलिटिकल पार्टी सरकार में है तो वो लोग भी किसी भी बंदे को, जर्नलिस्ट को भी अभी अरेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये वे फॉरवर्ड तो यही है यार, it needs to be noted, ये 40 साल पुराना एक्ट है और इसमें कहीं ना कहीं रिफॉर्म की ज़रूरत है अभी। अब बात करते हैं कुछ एडिटोरियल्स की। आज का एडिटोरियल स्टार्ट करते हैं। जम्मू एंड कश्मीर की बात करूं, बहुत सारे सिविलियंस को मारा गया है, 7 सिविलियंस के जो है मार दिया गया है। विशियस माइंडलेस वायलेंस चल रहा है अभी, और ये बताया जा रहा है कि पास, पाकिस्तान बेस्ड लश्कर तैयबा, और मैं कहूँगा यार अगर अफगानिस्तान में तालिबान का कब्जा है तो क्या इससे जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उससे डिस्टेबलाइज होंगी? यस, अगर जब से तालिबान का कब्जा है अफगानिस्तान में तब से ही शुरू आपको देखने को मिला है कि जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन में वायलेंस और ज़्यादा बढ़ चुका है। विक्टिम लोकल मुस्लिम हैं, हिंदूज़ हैं, जैसे कश्मीरी पंडित हैं जो फिर से वापस आए हैं, बहुत सारी स्कीम चलाई गई हैं, उनको फिर से भगाया जा रहा है। हालांकि एडमिनिस्ट्रेशन तो यही कहता है कि जो कश्मीरी पंडित के साथ वायलेंस हुआ था नाइनटीन नाइन्टीज़ के दौरान 1994 में, अब वो वापस आ रहे हैं, बट उनके साथ फिर से ये वायलेंस देखने को मिल रहा है। 15 अगस्त को झंडा फहरा गया, फिर भी अभी 28 सिविलियन किलिंग देखने को मिली, 22 कैजुअलिटी देखने को मिली सिक्योरिटी पर्सनल की। तो यहाँ पर इससे बचने का तरीका यही है कि civil society organisation political party के साथ बात करनी चाहिए, उनको ही ये अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी। तो अभी बेसिक जो सॉल्यूशन है वही है पॉलिटिकल पार्टी का और सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन का। नाउ अब बात करते हैं सेकंड, केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज़ 2021 का कैटलिस्ट के लिए मिला है। 1950-1960 के दौरान, 1960s के दौरान थैलिडोमाइड वाइडली नोजिया को ट्रीट करने के लिए प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए यूज़ किया जाता था, बट उससे बर्थ डिफेक्ट भी होते थे। तो इससे पता चलता है कि राइट हैंडेड जो मॉलिक्यूल है हाईली टॉक्सिक है, बट हर एक मॉलिक्यूल के दो पहलू होते हैं, एक राइट हैंडेड इमेज, एक लेफ्ट हैंडेड इमेज। अब ये क्या है उसको दिखाऊंगा, और उसी का यूज़ किया गया नोबल जो प्राइज़ 2021 में मिला है, जिनको उन्होंने एसिमेट्रिक मॉलिक्यूल का यूज़ करके अभी फ्यूचर में फार्मास्यूटिकल बहुत सारी दवाई बनाने में वो मदद करेगा। अभी होता क्या है, मैं बेसिक सी स्टोरी आपको बताऊं, 2001 से ही साइंटिस्ट लगे हैं कि किस तरह से एक पर्टिकुलर मॉलिक्यूल का हम यूज़ कर सकते हैं बहुत चीप अफोर्डेबल प्राइसेस में और उसके ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट भी ना हो, क्योंकि हर एक मॉलिक्यूल के दो पहलू होते हैं। उसका अभी मैं बताऊंगा मॉलिक्यूल किस तरह से अरेंज होते हैं। हैवी मेटल्स से हैं, इन्वायरमेंटली हार्मफुल रहते हैं, हाई सेंसिटिव रहते हैं ऑक्सीजन के लिए, बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होते हैं, बहुत ज़्यादा उनको एक्सट्रैक्ट करना बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है। ठीक है, अब मैं इसको नोबेल प्राइज़ के बेसिस पर कैटलिस्ट पे कैसे मिला ये बताता हूँ। बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर मेरी तो आर्ट है, मैं केमिस्ट्री को कैसे समझूंगा। मैं कहूँगा हर एक कंपाउंड कार्बन एटम से मिलके बनता है और उससे दूसरे एटम मिले रहते हैं। ये देखो, हर एक एटम की दो मिरर इमेज होती हैं, मतलब एक एटम को दो तरीके से अरेंज किया जा सकता है। यहाँ पर अगर देखोगे ये एन एच टू है, ये सी एच थ्री है, ये ओ एच ग्रुप है, ये क्लोरीन का ग्रुप है। अब देखो यहाँ पर सी एच थ्री कहाँ पर है, लेफ्ट में। अब सेम देखो एटम में कोई चेंज नहीं आया, O H C L H C C H three N H two, same compound इधर भी है इधर भी है, बट क्या कर रहे हैं उसका कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर रहे हैं। ठीक है, इसी को मिरर इमेज कहते हैं। अब ये वाला जो होगा बहुत ज़्यादा महंगा होगा, बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होगा, ठीक है, हार्मफुल रहेगा, साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, बर्थ डिफेक्ट इससे हो सकते हैं। बट ये वाला मॉलिक्यूल जब इसका हम अरेंजमेंट चेंज करते हैं तो अरेंजमेंट में अलग रिएक्शन होंगी, वो किसी एक कंपाउंड के साथ मिलकर अलग रिएक्ट करेगा, तो यही फ़ायदा करता है, ये अब चीपर होता है। अब यही चीज़ें होती हैं, नोबेल पीस प्राइज़ जो विनर है उन्होंने यही किया कि हर एक मॉलिक्यूल के दो साइट हैं, अगर उनका अरेंजमेंट चेंज करें तो दोनों की प्रॉपर्टी डिफरेंट हो जाती हैं, दोनों की प्रॉपर्टी डिफरेंट होंगी। तो ये देखो नोबेल पीस प्राइज़ केमिस्ट्री में यही मिला है। अरेंजमेंट देखो, अरेंजमेंट यहाँ पर देखो, यहाँ पर ग्रीन इस साइड है, ग्रीन इस साइड कर दिया, येलो, इन पूरे का अरेंजमेंट चेंज कर दिया, तो एक टॉक्सिक होता है एक नहीं होता। तो इसी का यूज़ करके हम फर्दर क्या करेंगे, बहुत सारी दवाइयाँ बनाने वाले हैं। अब ये चीज़ तो मैंने चलो बोल बोल के बता दी, हो सकता है कल वो भूल जाओ आप, बट अगर इमेज देखोगे तो नहीं बोलोगे। और एक और चीज़, ट्राई एप्लीकेशन में जो मैं मेरा पढ़ाने का तरीका होगा वो पूरा इमेज बेस्ड रहेगा।
इमेज बेस्ड यानी कि कोई भी, आप हमेशा ये देखना कि अगर कोई भी चीज़ है, अभी इसी चीज़ को मैं नॉर्मल ये पढ़ा था तो आपको उतना नहीं आता, बट मैंने ये इमेज पहले ही बता दी तो अब आपको ईजिली ये समझ में आया होगा ये अरेंजमेंट, ठीक है। अब मैं ये चीज़ यहाँ पर पढ़ के भी बताऊँगा तो आपको ईजी लगेगा। 2021 का नोबल पी नोबल प्राइज़ मिला है केमिस्ट्री में बेंजामिन लिस्ट डेविड मैकमिलन को, एसिमेट्रिक, ये देखो एसिमेट्रिक ऑर्गेनो कैटलिस्ट बनाने के लिए। नोबेल प्राइज़ फिजिक्स में मेडिसिन के लिए मिला था, उसको अनाउंस होना था, वो भी हुआ है। तो अभी बात की जा रही है कि रिसर्चर्स ने ये किया है, सिग्निफिकेंस क्या है। हालांकि केमिस्ट्री जो साइंटिस्ट हैं उनमें पहले से ही लगे हुए हैं 2000 से। सिग्निफिकेंस इसका है, नई नई जो दवाइयाँ हैं उसका यूज़ कर सकते हैं, नए मॉलिक्यूल्स बनेंगे तो उनका जो मिरर इमेज है, जो एसिमेट्रिक ऑर्गेनाइजेशन है, जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसका यूज़ करेंगे। मॉलिक्यूल का डिस्ट्रीब्यूशन एसिमेट्रिक तरीके से होगा, उसका यूज़ करेंगे। Both these sets of catalyst metal और enzymes had limitations, heavier metal और expensive, difficult to mine, toxic to human and the environment. But यहाँ पर एक होता है ऑर्गेनो कैटलिस्ट, एक होता है एसिमेट्रिक ऑर्गेनो कैटलिस्ट। वही चेंज आएगा अरेंजमेंट में तो वो बहुत ज़्यादा चीपर रहता है और फ़ायदा करता है, उससे डिफेक्ट भी कम होते हैं, राइट। वही चीज़ लिखी हुई है, ठीक है। देखो, the process called the asymmetric organocatalyst has made it much easier to produce, बहुत ईजी तरह से बन जाते हैं एसिमेट्रिक मॉलिक्यूल्स के कंपैरिजन में। That exist in two version where one is mirror image of other. Chemist often just want one of these mirror image, particularly while producing medicine, but it has been difficult to find efficient method for doing this. अभी यहाँ पर क्या है, अभी तक पता नहीं चला था कि हम यार अरेंजमेंट कैसे करें। तो नोबल जो प्राइज़ मिला है केमिस्ट्री के लिए 2021 का, तो उन्होंने यही बताया कि हम किस तरह से एक टूल बनाया है कि किसी एक मॉलिक्यूल को उसका अरेंजमेंट कैसे चेंज कर सकते हैं बहुत ईजी तरीके से। Some molecules with mirror version have different properties, जैसा मैंने अभी बताया। An example is the chemical called carvone. एक एग्जाम्पल दिया है कार्बन, अगर समझाना है तो आप कार्बन का एग्जाम्पल दे सकते हो। Which has one form of that smell like spearmint. उसका एक प्रॉपर्टी तो स्पीयरमिंट की तरह स्मेल करती है एंड दूसरा जो पार्ट है लाइक द हर्ब और डिल की तरह। Different version of same molecule, same molecule के अलग अलग version might have different effect when ingested, then it becomes important to able to make only the mirror image of drug that has desired physiological effect. तो हम यहाँ पर से वही बता रहे हैं कि हम उस मॉलिक्यूल का वही इमेज बनाएंगे जो हमारे लिए फ़ायदेमंद हो। अब ये बनाने में ही अभी दिक्कत आई थी, तो 2021 में यही किया गया, एक टूल बनाया गया जिसमें एक ही मॉलिक्यूल से दो अलग-अलग वर्जन हम बना सकें। समझ में आया? नाउ बात करते हैं क्वाजी फेडरलिज्म। क्वाजी फेडरलिज्म का मतलब है भारत पूरी तरह फेडरल नहीं है, जब नेशनल इमरजेंसी आएगी तो यूनिटरी बन जाएगा, ठीक है। हाल ही में बहुत सारे इंसिडेंट हुए, बहुत सारे बिल पास हुए, बहुत सारे लोकसभा राज्यसभा के मेंबर में टकराव हुई, लोकसभा के मेंबर में ही टकराव हुई, ठीक है। हाउस को बहुत बार बंद कर दिया गया, सेशन को बहुत बार बंद कर दिया गया। इंटर स्टेट कॉन्फ्लिक्ट्स देखने को मिले, राज्यों के बीच में डिस्प्यूट चल रहे हैं और बहुत सारे जो असेंबली मेंबर हैं लोकसभा के और स्टेट असेंबली के 30 परसेंट से ज़्यादा, करीबन करीबन 50 परसेंट में क्रिमिनल चार्जेस हैं और 30 परसेंट तो ऐसे हैं हीनियस क्राइम का चार्जेस उनमें हैं। तो अभी इंटर स्टेट डिस्प्यूट चल रहा है। तो 1935 का एक्ट है, वहाँ पर से प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात करते हैं और इसी को फेडरल कैरेक्टर भी बोलते हैं। फेडरल कैरेक्टर का मतलब क्या होता है? मैं कहूँगा यूएसए अपने आप में फेडरल है कि उनके राज्यों की खुद की ऑटोनॉमी होती है, उनके राज्य चाहते हैं तो दो राज्य बन सकते हैं, अगर वो नहीं चाहेंगे तो दो राज्य नहीं बनेंगे। पर भारत में किसी भी एक राज्य की अगर मैं बात करूँगा टेरिटोरियल जो इंटीग्रिटी है क्या खुद की, नहीं, राज्य खुद नहीं चाहता। अगर केंद्र सरकार चाहे तो बिहार को और पार्ट में बांट सकती है, मैं तोड़ वर्ड का यूज़ नहीं करूँगा, तोड़ सकती है नहीं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है, बिहार को अच्छे से ब्रेक करके दो राज्य बना सकती है। ऐसी पावर पार्लियामेंट के पास है, बट बिहार चाहे तो इसको रोक सकता है क्या? बिल्कुल भी नहीं रोक सकता, क्योंकि हमारे राज्यों के पास टेरिटोरियल इंटीग्रिटी नहीं है। तो तभी इसको क्वाजी फेडरल कहते हैं, मतलब पूरी तरह कंप्लीट फेडरल नहीं है ये, मतलब केंद्र सरकार का इसमें रूल है। तो फेडरल तो वही होता है जिसमें केंद्र के अपने अलग कानून हो, राज्य के अपने खुद की ऑटोनॉमी हो। पर हम यही कहेंगे while the judiciary is empowered to adjudicate on their conflicts via higher judicially appointment, उसमें भी वैकेंसी देखने को मिली है। तो अभी कंसर्न चैलेंजेस तो ये है कि जुडिशरी रोक सकता है, जैसे मैं कहूँगा ना बिहार है, बिहार का बाइफर्फिकेशन जुडिशरी रोक सकता है, बट जुडिशरी में भी तो अभी जो वैकेंट सीटें हैं ये भी चैलेंज अभी बना हुआ है। तो अभी वही है, क्वाजी फेडरल डेमोक्रेसी धीरे धीरे हमारी कम हो रही है और जो फेडरल नेचर है वो कम हो रहा है और क्वाजी फेडरल नेचर बढ़ रहा है, जिसमें सेंटर की ज़्यादा डोमिनेंस हमें देखने को मिल रही है। ठीक है, एट द एंड यहाँ पर यही बताया गया है कि Indian national security deserve a functional democratic federal alternative होना चाहिए, which is neither federal not democratic but constitutional basic structure follow करना चाहिए। यहाँ पर यह बात की जा रही है कि पब्लिक हेल्थ को हमने इंडियन मेडिकल एजुकेशन में स्टार्ट करना चाहिए, इन्फ्यूज़ करना चाहिए। जैसे क्यूबा में, क्यूबा में कोई पीजी करे, पोस्ट ग्रेजुएशन करे, ग्रेजुएशन करे, तो वहाँ पर उनके सिलेबस में ही पब्लिक हेल्थ डाला है। बट यहाँ पर पब्लिक हेल्थ की बात करूँ, अभी जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं, अगर मैं पब्लिक हेल्थ बोलूँ कि आप पब्लिक हेल्थ पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है, suppose public define public health अगर मैं बोलूँ और आप इसको कैसे अचीव कर सकते हो बोलूँ तो आप क्या लिख पाएंगे?
ठीक है, आप रियल एक बार लिखने का ट्राई करें यहाँ पर वीडियो पॉज करके। तो पब्लिक हेल्थ होता क्या है, UPSC जनरल स्टडीज पेपर टू में बहुत हद तक पब्लिक हेल्थ पूछा जा सकता है। Public health is the science and protecting improving the health of people and their communities. मतलब जो लोग रह रहे हैं ना, इंटायर नेशन रह रहा है, वही पब्लिक हेल्थ है। This work is achieved by promoting healthy life style, अच्छा खाना खाओ, research and disease injury prevention, detecting, preventing and responding to infectious disease. Overall public health concerned है with protecting the health of entire population. This population can be small as local neighbourhood हो सकती है और इंटायर नेशन भी हो सकता है। पब्लिक हेल्थ अपने आप में इंपॉर्टेंट क्यों है? Public health professional try to prevent problem from happening और recurring through implementing educational programme include करके। तभी तो मैंने बोला ना अभी कि जो एजुकेशनल प्रोग्राम है उसमें ही पब्लिक हेल्थ इंक्लूड कर देंगे कि लोगों को कैसे बचाया जा सकता है, वही अवेयरनेस फैला के, पॉलिसीज इंप्लीमेंट करके, administration policy, political policies, right. और लार्ज पार्ट है पब्लिक हेल्थ का कि हेल्थ केयर इक्विटी एक्सेसिबिलिटी हमने प्रमोट करनी चाहिए। तो इसी के लिए है हमारा प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। बट उसमें भी अभी अभी चैलेंजेस क्या आए हैं कि बहुत सारे कोविड नाइन्टीन का जिसने इलाज कराया उनको लोन लेने की ज़रूरत पड़ी, पाँच लाख मिल रहे थे वो यूज़ ही नहीं कर पाए क्योंकि प्राइवेट ने अच्छे से रिस्पॉन्स नहीं किया। तो अभी हमें ज़रूरत है कि अच्छे से प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का भी अच्छे से इम्प्लीमेंट करें। जापान के नए पीएम हैं फुमियो किशिदा, इंडिया के प्रधानमंत्री जो है spoke to new Japanese prime minister. Friday को उन्होंने बात की फ़ोन कॉल में और फर्स्ट कन्वर्सेशन हुआ, बायलैटरल रिलेशन बढ़ाने की बात की गई और उन्होंने बोला इंडो पैसिफिक रीजन को हम सेव करेंगे और जो साउथ चाइना सी में चाइना इतना डोमिनेंस दिखा रहा है उसको रोकेंगे। ठीक है, मिस्टर मोदी और मिस्टर किशिदा ने बोला कि सेवेंटी सत्तर साल होने वाले हैं हम दोनों के रिलेशन को, तो हम आगे इसको बढ़ाते हुए चलेंगे। Green fuel technology, digital health care पर ज़्यादा फोकस करते हुए आगे बढ़ेंगे। स्टेबल बर्निंग, स्टेबल बर्निंग मैं बात करूं अभी टोटल जो पैडी एरिया हरियाणा, पंजाब और एनसीआर रीजन में has reduced by seven point seven two percent during the current year compare to last year. हालांकि अच्छी बात है ये, जहाँ पर से स्ट्रॉ ज़्यादा होते हैं वाली फसल को कम जो है बोया जा रहा है, ये भी एक ऑप्शन है। बट स्टेबल बर्निंग पर क्या हम आंसर राइटिंग कर चुके हैं बहुत बार? यस। इसकी आंसर राइटिंग एक तो हमने सत्ताईस अगस्त को की गई थी, एक तीस अक्टूबर को की, की गई थी। क्वेश्चन था कि स्टेबल बर्निंग के क्या क्या इश्यू हैं, भारत सरकार की क्या पॉलिसी है और कैसे इसको रोका जा सकता है। डेढ़ हज़ार लोगों ने ऑलरेडी इस पर आंसर राइटिंग कर चुके हैं, ठीक है। और इसकी आंसर राइटिंग आपको यूट्यूब पे भी मिल जाएगी, तो स्टेबल बर्निंग pr publication लिखोगे तो वो वीडियो आपको मिल जाएगी, उस पर मैंने पूरा करवाया हुआ है। वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं। IS claim suicide attack in Kunduz, suicide attack हुआ था, छियालीस लोग मारे गए हैं, तो आईएस ने बोला है कि हमने ये अटैक करवाया है। US special forces quietly training Taiwanese troop को जो है ट्रेनिंग दे रही है ताकि चाइना अपना इतना डोमिनेंस ना दिखा पाए, ठीक है। और जो खास कर बात करें इस बार नोबेल पीस प्राइज़ जो मिला है जर्नलिस्ट मारिया रेसा को मिला है फिलीपींस के और रशिया के, उनको 2021 का नोबेल पीस प्राइज़ मिला। उन्होंने बात की गई है कि कंट्री में जितने रिपोर्टर्स हैं जो प्रेसिडेंट अटैक उसमें होते आए हैं, तो उन पर उस मुद्दे को उन्होंने छेड़ा, जो कि फाइट फॉर प्रेस फ्रीडम की उन्होंने बात की गई। तो इसलिए कमेटी ने जो नोबेल प्राइज़ देती है, कमेटी ने डिसाइड किया कि यस, बहुत अच्छे इन्होंने पीस फैलाने की बात की गई है कि रिपोर्टर्स क्या कर सकता है, फ्री इंडिपेंडेंट और फैक्ट बेस्ड जर्नलिज्म अभी हमारे जितना जो ऑटोक्रेटिक रूल डोमिनेंस दिखाते हैं उनको रोकने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। रोहिंग्यास कौन है? मुस्लिम से हैं, माइनॉरिटी कम्युनिटी। बांग्लादेश चाहता है, बांग्लादेश अभी अस्सी हज़ार रोहिंग्यास को एक रिमोट एरिया बे ऑफ बंगाल में सेंड करना चाहता है यूनाइटेड नेशन की मदद से। और उन्नीस हज़ार जो मुस्लिम रेफ्यूजी हैं जो उनको रिलोकेट किया गया है भसनचर आइलैंड में। और यहाँ पर रोहिंग्याज जो हैं वो मुस्लिम कम्युनिटी है, ठीक है। और रोहिंग्याज अभी भारत में भी आ रही थी, ठीक है। बांग्लादेश और म्यांमार के बीच में ये चल रहा था कि ये आपके नेशनल हैं, ये आपके नेशनल्स हैं। रोहिंग्याज रेफ्यूजी भारत में भी आ रहे थे, तो भारत ने भी रोहिंग्याज को रोका, क्योंकि ऑलरेडी भारत के क्या रेफ्यूजी कन्वेंशन भारत ने साइन किया है, नहीं किया है, क्योंकि ऑलरेडी भारत को पॉवर्टी हंगर की प्रॉब्लम है, हम साइन नहीं कर सकते। इंडिया और एशियन का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में भी अभी रीनेगोशिएट कर रहे हैं, बट इंडिया और एशियन का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, ये क्या है, और उसके बाद हमारा ये पूरा आर्टिकल ख़त्म हो जाता है। तो India free trade agreement ASEAN के साथ देख लेते हैं। प्रीलिम्स में इंडिया और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट एशियन के साथ आएगा और किस तरह से इसको एड्रेस कर सकते हैं वो मेंस में पूछा जाएगा। सबसे पहले एशियन में दस देश हैं, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। इंडिया ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया गया था एशियन के साथ 2009 में, known as the ASEAN India free trade agreement. 2014 में free trade agreement in service was also included. Overall India failed to benefit from free trade agreement with association. जब इंडिया ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया था 2009 में, तो इंडिया सोच रहा था बहुत अच्छा फ़ायदा होगा, बट उतना फ़ायदा नहीं हो पाया। In fact India trade deficit had increase, मतलब इंडिया में सामान तो बहुत ज़्यादा आने लगा था इन देशों से, इंडिया सामान भेज नहीं पाता था, ठीक है, ये ट्रेड डेफिसिट देखने को मिला। India net export to countries with a large trade agreement were only marginally, वही है, इंपोर्ट बढ़ गया, एक्सपोर्ट कम हो गया। The import from countries with trade agreement was substantially higher, जो कि मैंने बोला। What changes after the signing of these agreement, जब हमने एग्रीमेंट साइन किया तो क्या घाटा हुआ? इंडिया का import from Asian country increase sharply in the comparison to export to them after signing these agreement. तो जब भी एग्रीमेंट साइन किया गया इंडिया का एक्सपोर्ट कम हो गया। किसी भी देश का फायदा तभी होता है जब वो एक्सपोर्ट करे। इंडिया का एक्सपेरिमेंट एक्सपीरियंस क्या रहा? India past experience has not been encouraging. India has recorded a trade deficit. Need of the hour क्या है? India needs to work on its manufacturing sector to benefit from any FTA. अगर फ्री फ्री ट्रेड एग्रीमेंट आप अगर आप किसी से कर रहे हो, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब ऐसा नहीं होता है कि आप एक्सपोर्ट करो, आप में टैक्स कम लगाया जाएगा। और जो नॉन टैरिफ बैरियर्स हैं, नॉन टैरिफ बैरियर्स का मतलब क्या होता है, आप चाहते हो कि सौ जूते भेजे हम वियतनाम को, ठीक है, बट वियतनाम कहेगी नहीं हम तो नब्बे जूते ही अलाउड करेंगे और टैक्स इसमें हालांकि कम लगाएंगे बट नब्बे, तो उसे कहते हैं नॉन टैरिफ बैरियर। आप टैक्स तो नहीं लगा रहे हो but tariff non tariff barriers लगा दे रहे हो कि आप नब्बे ही जूते भेज सकते हो, ठीक है। तो इंडिया को फ़ायदा कब होगा? जब इंडिया अपने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में काम करेगा। इंडिया ने सपोज बहुत सारा मैन्युफैक्चर कर दिया, अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करेगा तो इंडिया भी एक्सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा कर पाएगा। अब कुछ कमेंट पढ़ लेते हैं। सर मिनरल्स और माइंस लोकेटेड रिलेटेड क्वेश्चन कहाँ से कवर करें? एक तो ज्योग्राफी की बुक से प्रीति और सर्च करके, ठीक है, इंडिया की website. Sir can Supreme Court take suo motu action on the implementation of Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana? देखिए इम्प्लीमेंटेशन के लिए यार एग्जीक्यूटिव ही रोल करते हैं, उसका इम्प्लीमेंटेशन अच्छे से हुआ या नहीं तब सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन कर सकती है। ऐसा नहीं कि प्रधानमंत्री, देखिए जुडिशरी का, देखिए श्वेता अगर अच्छे से समझोगे तो जुडिशरी का काम है जज करना पर्टिकुलर इंप्लीमेंट हुई है या नहीं। लेजिस्लेटर का क्या काम है? प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना बनाना, इसको इम्प्लीमेंट करना एग्जीक्यूटिव का काम है, right. Very good morning sir, very good morning Sonia, good morning Shiva, Vedu Vedu Vedu, ठीक है। तो आप आज का देखिए इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा, और जो भी ज्वाइन होना चाहिए चाहते हैं हमारी एप्लीकेशन में व्हाट्सएप में मैसेज कर दीजिए, क्योंकि लिमिटेड सीट रहेंगी और बहुत अच्छे से करवाया जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छे से आपका कोर्स करवाया जाएगा लाइव क्लासेस में। Thank you, have a nice day.